नमस्कार, मैं Bhoopendra Pandey Hindi Channel में आप सबका हार्दिक स्वागत करता हूं। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि मेरे प्रत्येक वीडियो का अपडेट्स आपको मिलते रहें। आज हम जो टॉपिक पढ़ने वाले हैं वह bhashavigyan के अंतर्गत आता है। आज हम देखेंगे कि शब्द और पद में क्या अंतर होता है। शब्द को अंग्रेजी में कहते हैं वर्ड और पद को कहते हैं फ्रेज। पद का एक और नाम रूप भी होता है। तो इस आज का जो मेरा लेक्चर है इसमें आप तीन बातें समझ पाएंगे। तो शब्द क्या है, शब्द का स्वरूप क्या है, शब्द की विशेषताएं क्या है। पहला भाग यह हो गया। दूसरा भाग है पद क्या है, पद का स्वरूप क्या है, पद की विशेषताएं क्या हैं। और अंत में देखेंगे कि शब्द और पद में क्या अंतर होता है। तो आज ये जो टॉपिक है इसमें तीन टॉपिक इन्वॉल्व हैं, शब्द, पद तथा शब्द और पद में क्या अंतर होता है। जैसे यहां पर मैंने लिखा हुआ है कलम और कमल, वैसे राइट साइड में मैंने लिखा है मकल और लकम। ये आप देख पा रहे हैं, मेरी राइटिंग उतनी अच्छी नहीं लेकिन आप समझ पा रहे होंगे। तो कलम वास्तव में इसमें लिखने में तकलीफ होती है, ऐसे मेरी हैंडराइटिंग अच्छी है। तो कलम, ये जो कलम जो शब्द है तीन अक्षरों या तीन वर्णों से मिलकर बना है, कलम। इसी प्रकार कमल भी तीन वर्णों से मिलकर बना है। तो इनसे क्या है, एक सार्थक शब्द है ये, इसका एक निश्चित अर्थ है और जिसका हम शब्दकोश में मीनिंग देख सकते हैं। लेकिन मकल और लकम, यहां भी हमने उन्हीं वर्णों का प्रयोग किया है लेकिन इसका कोई निश्चित अर्थ नहीं निकल रहा है। तो इसीलिए जो भोलानाथ तिवारी हैं, जो भारत के जाने माने भाषा वैज्ञानिक हैं, उन्होंने शब्द को परिभाषित करते हुए कहा है भाषा की सार्थक, मतलब इसका अर्थ निकलना चाहिए, लघुतम जो बहुत छोटी भी हो, और स्वतंत्र इकाई शब्द है। शब्द किसी पर निर्भर नहीं करता, शब्द, शब्द अपने आप में क्या स्वतंत्र होते हैं, वे सार्थक होते हैं और बहुत छोटे होते हैं, भोलानाथ तिवारी जी के अनुसार। भाषा में वाक्य होते हैं और वाक्य शब्दों से बनते हैं। मतलब हम अपनी भावनाओं की अभिव्यक्ति भाषा के माध्यम से करते हैं और भाषा में किसका प्रयोग करते हैं, हम वाक्यों का प्रयोग करते हैं। और वाक्य किससे मिलकर बनते हैं, शब्दों से मिलकर बनते हैं। तो इस तरह जो शब्द है वह भाषा की एक इकाई है, एक यूनिट है, एक हिस्सा है और प्रत्येक शब्द का कोई ना कोई अर्थ होता है। तो भोलानाथ तिवारी जी का कहना है कि प्रत्येक शब्द का कुछ ना कुछ अर्थ जरूर होता है, मतलब शब्द सार्थक होते हैं जिनका अर्थ हम शब्दकोश में जाकर, डिक्शनरी में जाकर देख सकते हैं। यह जरूर है कि आम जीवन में कुछ निरर्थक शब्द भी मिलते हैं, जैसे कि चाय वाय, तो वाय का कोई अर्थ नहीं है, पानी वानी, खाना वाना, जो वाना, इस तरह के कुछ निरर्थक शब्द भी जो प्रायः युग्म के रूप में आते हैं। लेकिन प्रायः शब्द जो होते हैं सार्थक होते हैं, प्रत्येक शब्द का शब्दकोश में कोई ना कोई अर्थ होता है।
इसी प्रकार बोलते समय हम अपनी भाषा में अनेक प्रकार के शब्दों का प्रयोग करते हैं। इन शब्दों का भाषा में विशेष महत्व है। इस प्रकार निश्चित अर्थ को प्रकट करने वाले वर्ण समूह को शब्द कहते हैं। मतलब क्या है, भाषा के जो शब्द होते हैं वे सार्थक होते हैं और ये वर्णों के समूह होते हैं। वर्ण जैसे क ख ग, इन्हें वर्ण या अक्षर कहते हैं। तो जैसे मैंने आपको ऊपर उदाहरण बताया था कलम का, कमल का, तो ये क्या है, इसमें तीन वर्ण है, क, म और ल, ये तीन वर्ण हैं और तीनों वर्णों या तीनों अक्षरों को मिलाकर हमारा क्या बन जाता है, कमल या कलम बन जाता है। तो इस प्रकार जो शब्द होते हैं वर्णों अथवा अक्षरों के समूह होते हैं। तो अब शब्द को आप समझ गए। विचारों को व्यक्त करने में ये शब्द सहायक होते हैं। जिसके पास जितने अधिक शब्दों का भंडार होता है वह या वह उतना ही अच्छा बोल और लिख सकता है। मतलब जिस व्यक्ति का वर्ड पावर जितना अच्छा होगा, शब्दों में जितना ज्यादा आपका कमांड होगा, उतना ही अच्छा आप लिख पाएंगे, उतना ही अच्छा आप बोल पाएंगे। आपने देखा होगा कि मैं प्राय अपने हर लेक्चर में आपको बोलता हूं कि शब्दकोश देखिए, शब्दकोश देखिए, कोई अच्छी सी डिक्शनरी अपने पास रखिए। इसीलिए बोलता हूं कि आपका वर्ड पावर जितना अच्छा होगा उतना अच्छा आप लिख पाएंगे, उतना अच्छा आप बोल पाएंगे। लेकिन जो वास्तव में भाषा की जो सबसे छोटी इकाई होती है वर्ण या अक्षर होती है। भाषा की, किसी भी भाषा की जो सबसे छोटी इकाई होती है वह क्या होती है, वर्ण होती है। और वर्णों को मिलाने से क्या बनते हैं, शब्द बनते हैं। और वर्णों को सामान्यतः क्या कहा जाता है, अक्षर भी कहा जाता है। अब समझ गए आप, वर्णों अथवा अक्षरों के मेल से शब्द बनते हैं और शब्द प्रायः सार्थक भी होते हैं। ठीक है। और वर्ण दो प्रकार के होते हैं। वर्ण भी कितने प्रकार के होते हैं, दो प्रकार के होते हैं। एक तो स्वर होते हैं और एक व्यंजन होते हैं। इस पर मैं बाद में चर्चा करूंगा, अलग से टॉपिक लेकर आऊंगा। अभी बेसिकली मैं शब्दों तक ही अपने आप को सीमित रखता हूं। तो वर्ण अथवा अक्षर दो प्रकार के होते हैं, स्वर और व्यंजन। तो इस प्रकार हम क्या समझे शब्द के बारे में? शब्द भाषा की स्वतंत्र और अर्थवान इकाई है। शब्द अपने आप में स्वतंत्र होते हैं, किसी के ऊपर निर्भर नहीं करते और इनका एक निश्चित अर्थ होता है। यह माना जाता है कि शब्द और अर्थ में शाश्वत संबंध होता है, मतलब शब्द के साथ अर्थ अनिवार्य रूप से जुड़ा होता है। तो शब्द और अर्थ का संबंध चोली दामन का संबंध होता है, यह नित्य और अविनाशी संबंध होता है, शाश्वत संबंध होता है। जहां शब्द है वहां उसका अर्थ भी जरूर होता है। वास्तव में शब्द सार्थक होते हैं और भाषा विशेष के वर्णों के विशिष्ट क्रम से बनते हैं। शब्द हमेशा सार्थक होते हैं और किसी भी भाषा के जो वर्ण होते हैं, अक्षर होते हैं, जब हम उनको निश्चित क्रम में जमा देते हैं तब शब्द बन जाते हैं। जैसे कलम और कमल का उदाहरण मैंने आपको दिया, तो हिंदी के तीन वर्ण हैं, क, ल और म, तो इससे हमने दो शब्द बना लिए, कलम और कमल। इसी प्रकार अंग्रेजी में जैसे आप कुछ लिखते हैं, जैसे अबाउट, तो लिखेंगे A B O U T. About आप कैसे लिखेंगे?
A B O U T, इसमें पांच वर्ण हैं और हमने पांचों को एक प्रॉपर ऑर्डर में जमा लिया है। तो इस प्रकार जो शब्दों कैसे बनाते हैं हम शब्द, वर्णों को अरेंज करके प्रॉपर ऑर्डर में जब अरेंज करते हैं अक्षर को अथवा वर्ण को, तब वे शब्द बन जाते हैं। तो इस प्रकार शब्द का स्वरूप क्या निकल कर आता है, ऊपर हमने जो, जो भी चीजें हमने देखी उसके आधार पर हम शब्द के बारे में क्या कह सकते हैं। भाषा में शब्द का विशिष्ट स्थान है, मतलब किसी भी भाषा में शब्दों का बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान है, विशिष्ट स्थान है। दूसरी, दूसरी बात क्या है, शब्द भाषा की स्वतंत्र एवं अर्थवान इकाई है, मतलब प्रत्येक शब्द अपने आप में स्वतंत्र रहता है, किसी दूसरे शब्द या वाक्य के ऊपर निर्भर नहीं करता और इसका एक निश्चित अर्थ होता है। तीसरा, शब्द और अर्थ में नित्य का संबंध माना जाता है, मतलब जहां शब्द है वहां उसके साथ उसका अर्थ भी जुड़ा रहता है, तभी वह शब्द कहलाता है। इसके बाद शब्द सार्थक होते हैं, प्रत्येक शब्द का अपना अर्थ होता है, प्रत्येक शब्द का अपने आप में एक निश्चित अर्थ होता है और इसकी जानकारी के लिए हमको शब्दकोश देखना पड़ता है, डिक्शनरी देखनी पड़ती है। इसके बाद शब्द वर्णों के मेल और विशिष्ट क्रम से बनते हैं। किसी भी भाषा का कोई भी शब्द उस भाषा के वर्णों अथवा अक्षरों को जब हम निश्चित क्रम में जमा देते हैं तब शब्द बनते हैं। एक प्रॉपर ऑर्डर में जमाना जरूरी होता है, निश्चित क्रम में जमाना, जमाना जरूरी होता है, तभी अक्षर अथवा वर्णों के मेल से शब्द बनते हैं। इसके बाद क्या होता है, शब्द का कार्य क्या है, शब्द विचार, भाव तथा वस्तु को अभिव्यक्त करते हैं। जैसे मैं बोलता हूं यह पेन है तो एक वस्तु को बता रहा है, कोई भाव है कि वह बहुत दुखी है, वह बहुत खुश है, या फिर विचार है, किसी का दृष्टिकोण है, किसी की गांधीवादी विचारधारा है, कोई मार्क्सवादी विचारधारा है, या हम विभिन्न, अ, विभिन्न बातों में हम अपना ओपिनियन रखते हैं, अपना राय जाहिर करते हैं, विचार व्यक्त करते हैं, तो शब्दों का यह काम होता है। लेकिन शब्द स्वतंत्र रूप से प्रयुक्त होते हैं और स्वतंत्र रहकर अपना अर्थ प्रकट करते हैं। मतलब शब्दों का अर्थ जानने के लिए हमको शब्दकोश देखना पड़ता है और शब्दकोश में सभी शब्द स्वतंत्र रहते हैं, उनका स्वतंत्र अस्तित्व रहता है। अब हम देखते हैं कि शब्द का स्वरूप, शब्द का स्वरूप क्या होता है। इस प्रकार शब्द के स्वरूप के विषय में हम कह सकते हैं, हक लिख दिया मैंने, कह सकते हैं, यह टाइपिंग एरर हो गया है। इस प्रकार शब्द के स्वरूप, शब्द का स्वरूप क्या है, उसकी विशेषता क्या है, तो इसको हम एक बार यहां पर और प्रॉपर ढंग से विशेषता को देख लेते हैं। शब्द भाषा की स्वतंत्र इकाई है। इसका तात्पर्य है कि शब्दों का प्रयोग भाषा में स्वतंत्र रूप से किया जा सकता है। हमारा जैसा मन पड़ेगा वैसा हम शब्दों का प्रयोग करते हैं अपनी जरूरत के हिसाब से। जैसे उदाहरण के लिए कुर्सी, तोता, लड़का, मेज, कलम, घोड़ा इत्यादि सभी शब्द हैं, स्वतंत्र हैं। शब्दों के स्वतंत्र होने के कारण ही इनको कोश में स्थान दिया गया है और इनके अर्थ को-, कोश में देखे जा सकते हैं। मतलब शब्द अपने आप में स्वतंत्र इकाई है, इसीलिए शब्दों का अर्थ देखने के लिए हमको शब्दकोश देखने की आवश्यकता होती है, डिक्शनरी देखने की आवश्यकता होती है, जो मैं प्रायः बोलता हूं आपको। लेकिन जब इन्हीं शब्दों को हम वाक्यों में प्रयोग करते हैं, वाक्य में प्रयुक्त होने पर इन शब्दों का स्वतंत्र अस्तित्व न रहकर वाक्य के लिंग, वचन, कारक और क्रिया के नियमों से प्रभावित होता है। जो शब्दकोश में दिए रहते हैं वे तो शब्द होते हैं, स्वतंत्र होते हैं, लेकिन जब शब्दकोश शब्द लेकर जब हम वाक्यों में प्रयोग करते हैं तब ये जो शब्द है लिंग के अनुसार, वचन के अनुसार, कारक के अनुसार, क्रिया के अनुसार, अर्थात व्याकरण के नियमों के अनुसार इनमें कुछ परिवर्तन आ जाता है। और जब शब्द वाक्य में प्रयुक्त होकर पद बन जाते हैं, अब आप पद समझ गए होंगे, मतलब शब्दों का प्रयोग जब हम वाक्यों में करते हैं तब उसमें कुछ परिवर्तन आ जाता है व्याकरण के नियमों के हिसाब से, और इस प्रकार जो शब्द में जो परिवर्तन आता है वह क्या हो जाता है, वो पद बन जाते हैं। इसके बाद दूसरे, दूसरी विशेषता क्या है शब्द की? शब्द भाषा की सार्थक इकाई है, इसका एक निश्चित अर्थ होता है। केवल अर्थवान और सार्थक इकाइयां ही शब्द कहलाती हैं। मतलब केवल अक्षर और वर्णों को मेल जोड़ लेने से शब्द नहीं बन जाते, बल्कि जो हमने वर्णों का जो मेल किया है, वर्णों को जो जमाया है, अरेंज किया है, अक्षरों को जो जमाया है, अरेंज किया है, उनसे एक कोई अर्थ निकलना चाहिए, तभी वह शब्द कहलाएगा। उदाहरण के लिए कलम तथा कमल हिंदी के दो शब्द हैं, क्योंकि ये दोनों शब्द सार्थक हैं, पर मकल या लकम शब्द नहीं है, ये दोनों शब्द नहीं है, क्योंकि ये सार्थक और अर्थवान नहीं है। तो सार्थकता बहुत बड़ी विशेषता है। इसके बाद शब्द का क्या महत्व है हमारे जीवन में? विचारों, भावों आदि की अभिव्यक्ति का सबसे प्रमुख साधन क्या है? भाषा है। भाषा की अभिव्यक्ति के मूल में शब्द होते हैं, क्योंकि शब्द ही बातचीत या कथ्य में आने वाले व्यक्तियों, प्राणियों, वस्तुओं, गुणों, क्रियाओं आदि को प्रकट करते हैं और वाक्य बनाते हैं। कई बार हम उचित शब्द न मिलने के कारण बीच में ही रुक जाते हैं। इससे समझा जा सकता है कि शब्द का भाषा में कितना महत्व है। मतलब शब्द जो है भाषा की बहुत ही महत्वपूर्ण इकाई है, क्योंकि हम अपनी भावनाओं को, अपने विचारों को, अपने दृष्टिकोण को, या हम किसी व्यक्ति का वर्णन कर रहे हैं, किसी स्थान का वर्णन कर रहे हैं, या जो भी हम कह रहे हैं, अपने विचारों का अभिव्यक्ति प्रदान कर रहे हैं, तो हम भाषा में करते हैं और किसके माध्यम से करते हैं? शब्दों के माध्यम से करते हैं। तो इस प्रकार किसी भी भाषा में शब्दों की जो भूमिका है बहुत ही महत्वपूर्ण होती है। तो शब्दों का भाषा में अत्यंत महत्वपूर्ण स्थान है। अब शब्दों का वर्गीकरण, शब्द कितने प्रकार के होते हैं, शब्द कितने प्रकार के होते हैं देखते हैं। शब्दों के वर्गीकरण के कई आधार होते हैं, जिनमें पहला है उत्पत्ति या स्रोत या इतिहास के आधार पर। उत्पत्ति के आधार पर, स्रोत के आधार पर या फिर इतिहास के आधार पर शब्द चार प्रकार के होते हैं। इनको डिटेल में मैं बाद में पढ़ाऊंगा।
पहला है तत्सम शब्द। तत्सम मतलब संस्कृत के समान या संस्कृत। दूसरा तद्भव, संस्कृत से उत्पन्न। देसी या देशज मतलब ग्रामीण इलाकों में अलग अलग क्षेत्रों में प्रयोग में लाए जाने वाले शब्द। और आगत या विदेशी शब्द, जैसे डॉक्टर हो गया, कॉलेज हो गया, रिपोर्ट हो गया, ये विदेशी या विदेशी शब्द हैं। अरबी फारसी के शब्द भी इसी कैटेगरी में आते हैं। इसके बाद दूसरा कैटेगरी क्या होता है शब्दों का प्रकार का? रचना अथवा बनावट के आधार पर। रचना अथवा बनावट के आधार पर शब्द तीन प्रकार के होते हैं, रूढ़ रूढ़ शब्द, यौगिक शब्द और योग रूढ़ शब्द। इसके बाद रूप या प्रयोग के आधार पर, ये सारी बातें आपको किताबों में मिल जाएगी। मैं सिर्फ व्यवस्थित तरीके से इसको प्रस्तुत कर रहा हूं आपके सामने ताकि आप इसको बहुत ही आसानी से समझ पाएं। आपको टेंशन लेने की बिल्कुल जरूरत नहीं है, आप बहुत इत्मीनान से अंत तक मेरे साथ बने रहिए। रूप या प्रयोग के आधार पर शब्द दो प्रकार के होते हैं। पहला हो गया विकारी शब्द। विकारी शब्द में क्या होता है, जरूरत के हिसाब से हम उसमें परिवर्तन करते हैं। जैसे संज्ञा है, सर्वनाम है, विशेषण है, क्रिया है, ये विकारी शब्द हैं। इनको वाक्य में जब हम संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण और क्रिया का जब हम प्रयोग करते हैं तो जरूरत के हिसाब से हम बदलते हैं। जैसे राहुल जाता है, जाता है तो जाता है हो गया, और सीमा जाती है तो क्रिया में परिवर्तित हो गया, इसी प्रकार से, ठीक है ना। और अविकारी शब्द, अविकारी शब्द वो शब्द होते हैं जिनमें कोई परिवर्तन नहीं होता। जैसे क्रिया विशेषण, वह तेज दौड़ता है, वह तेज दौड़ती है, तो क्रिया विशेषण में कोई परिवर्तन नहीं होता। अविकारी शब्द के अंतर्गत क्या क्या आते हैं? क्रिया विशेषण, संबंध बोधक, समुच्चय बोधक, इसे योजक भी कहते हैं, और विस्मयादि बोधक। ये शब्दों के प्रयोग के मैं प्रकार बता रहा हूं आपको। इसके बाद अर्थ के आधार पर, अर्थ के आधार पर शब्द दो, अर्थ के आधार पर शब्द चार प्रकार के होते हैं। अर्थ के आधार पर शब्द चार प्रकार के होते हैं। एकार्थी शब्द, अनेकार्थी शब्द, समानार्थी या पर्यायवाची शब्द और विपरीतार्थी या विलोम शब्द। तो इस प्रकार अर्थ के आधार पर शब्द कितने प्रकार के होते हैं? चार प्रकार के होते हैं। तो इस प्रकार आपने देख लिया कि शब्द क्या है, शब्द का महत्व क्या है, शब्द का स्वरूप क्या है, शब्द की विशेषता क्या है और शब्द कितने प्रकार के होते हैं। तो पहला हिस्सा हमारा अब समाप्त होता है। आशा करता हूं कि आप शब्द को समझ गए होंगे। अब हमारा दूसरा हिस्सा शुरू होता है, पद या फिर फ्रेज, जिसे हम अंग्रेजी में फ्रेज कहते हैं और जिसे हम वाक्यांश भी कहते हैं, वाक्य के अंश, ठीक है। अब एक बात हमेशा ध्यान में रखिए कि रूप और पद समानार्थी शब्द हैं, मतलब जो पद हैं उसे रूप भी कहा जाता है, ठीक है ना। तो पद शब्द पर आधारित होता है। पद किस पर आधारित होता है? शब्द से, शब्द पर आधारित होता है। सामान्य रूप से शब्द और पद को एकार्थक समझ लिया जाता है। आमतौर पर हम समझते हैं कि जो शब्द है वही पद है, लेकिन दोनों में बहुत फर्क है।
जो व्याकरणिक एवं भाषा वैज्ञानिक दृष्टि से पूर्णतया गलत है। वाक्य में पद का प्रयोग होता है, शब्दों का नहीं। यह बहुत ही महत्वपूर्ण बात है। किसी भी वाक्य में हम पदों का प्रयोग करते हैं, न कि शब्दों का। शब्द हमको सिर्फ डिक्शनरी में, शब्दकोश में मिलते हैं, लेकिन जब हम उनको पदों के, जब हम उनको वाक्य में प्रयोग करते हैं तब वही शब्द पद बन जाते हैं। <clears throat> तो इस प्रकार क्या समझ, क्या समझे आप लोग कि जो वाक्य में जो जिसको हम प्रयोग करते हैं वे पद होते हैं, न कि शब्द। शब्द को एकत्र कर देने से वाक्य का निर्माण नहीं हो सकता। जब तक कोई शब्द पद नहीं बन जाता तब तक उसका प्रयोग वाक्य में नहीं हो सकता। जैसे आप मार्केट से भिंडी खरीद कर लाए, अब उस भिंडी क्या हो गया, आपका शब्द हो गया। भिंडी को यदि आपको सब्जी बनानी है, भिंडी की सब्जी, तब उसको आप छोटा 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 काटेंगे अपने जरूरत के हिसाब से, है ना। तो भिंडी को जब छोटा छोटा काट देते हैं ना, फिर आप उसको सब्जी बनाते हैं। तो ऐसे शब्द और पद में अंतर है। शब्द को समझ लीजिए बिल्कुल साबुत भिंडी, और पद को समझ लीजिए छोटा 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 हिस्सा भिंडी का। अब सब समझ गए होंगे। तो शब्द क्या होते हैं? अब बिल्कुल हम लोग साबुत भिंडी को तो सब्जी बनाते नहीं कि डायरेक्ट हमने उसको डाल दिया, भिंडी की सब्जी बना ली है। कुछ विशेष परिस्थितियों को छोड़कर जो फ्राई वाई करते हैं उसको नहीं बता रहा हूं मैं, है ना। कुछ फ्राई करके भी बना लेते हैं साबुत, या सिंपल एग्जांपल दे रहा हूं, जो भिंडी का हम छोटा छोटा करके जो सब्जी बनाते हैं। तो शब्द क्या हो गया? शब्दों का प्रयोग हम वाक्यों में नहीं कर सकते। जब हम वाक्यों में प्रयोग करते हैं वे होते हैं पद। तो जब किसी शब्द को हम वाक्य में प्रयोग करते हैं तब वह पद बन जाता है। संबंध तत्व और अर्थ तत्व, ये दो चीज आपको जानना जरूरी है पद को समझने के लिए। पद को यदि आप समझने चाहना चाहते हैं पद की अवधारणा को, तो संबंध तत्व और अर्थ तत्व क्या होता है इसको देख लेते हैं पहले। वाक्य का विश्लेषण करने पर हम देखते हैं कि उसमें दो तत्वों का समावेश होता है, संबंध तत्व और अर्थ तत्व। मतलब जब हम किसी वाक्य का विश्लेषण करते हैं तो उसमें जो शब्द आते हैं, जो पद आते हैं, है ना, वाक्य में तो हम पदों का प्रयोग करते हैं, तो उसमें जो पद आते हैं तो उनमें दो प्रकार के संबंध होते हैं, संबंध तत्व और अर्थ तत्व। इसको आप इधर उदाहरण से समझेंगे, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है आपको। अर्थ तत्व का क्या अर्थ है? अर्थ तत्व का अर्थ है शब्दों द्वारा अर्थ की अभिव्यक्ति, तथा संबंध तत्व इन शब्दों के संबंध को दर्शाता है। अर्थ तत्व मतलब शब्दों का क्या अर्थ है, प्रत्येक शब्द अर्थवान होता है, वो हो गया उसका अर्थ तत्व। और संबंध तत्व क्या हो गया? विभिन्न शब्दों का आपस में क्या संबंध है, कौन सा शब्द उनके संबंध को बता रहा है। जैसे कि मैं आम खाता हूं, मैं बोलता हूं कि मैं आम खाता हूं, तो अप्रत्यक्ष रूप से मैं क्या बोल रहा हूं? मैं आम को खाता हूं। तो ये जो को हो गया आम को, तो ये संबंध बता रहा है खाने और मेरे बीच, ठीक है ना। उदाहरण के लिए एक, एक वाक्य लिया जा सकता है, एक वाक्य को देखेंगे तब आप इसको समझ पाएंगे। राम ने रावण को बाण से मारा।
तो इस वाक्य में चार अर्थ तत्व हैं, चार शब्द आए हैं, राम, रावण, बाण और मारना। ये चार अर्थ तत्व इसलिए बोला जा रहा है क्योंकि ये चारों शब्द हैं और चारों के निश्चित अर्थ हैं। तो इस वाक्य में चार अर्थ तत्व हो गए, राम, रावण, बाण और मारना। लेकिन जब हमें इसको वाक्य बनाना है तो वाक्य बनाने के लिए चारों अर्थ तत्वों में संबंध तत्वों की आवश्यकता पड़ेगी। मतलब हमको क्या लगाना पड़ेगा? विभक्ति लगाना पड़ेगा, है ना। कारक की जो विभक्ति होती है ना, वो हमको यहां पर लगाना पड़ेगा। यहां पर मात्रा गलत हो गया, बड़े की आएगा। अतः चार संबंध तत्व भी हैं। यदि हमको वाक्य में प्रयोग करना है इन चारों शब्दों का, राम, रावण, बाण और मारना, तब हमको विभक्तियों का प्रयोग करना पड़ेगा और वही विभक्तियां क्या हो जाती है? संबंध तत्व हो जाती हैं। अतः यहां पर चार संबंध तत्व भी हैं। आप कारक और विभक्ति पढ़े हैं, कर्ता ने, कर्म को, करण से के द्वारा, संप्रदान को के लिए, अपादान से, संबंध काके की, अधिकरण में पर पास, है ना, संबोधन हे अरे अरे अहो, तो ये सारे संबंध तत्व कहलाते हैं। अतः यहां चार संबंध तत्व भी हैं। ने संबंध तत्व वाक्य में राम का संबंध दिखलाता है, राम ने। इसी प्रकार को, रावण को और से, बाण से। तो ये जो शब्द आए हैं ने, को और से, क्रमशः रावण और बाण का संबंध दिखलाता है, है ना। राम को राम, ठीक है ना, राम ने रावण को बाण से मारा। मारना से मारा पद बनाने में संबंध तत्व इसी में मिल गया है। जैसे कई बार संबंध तत्व होते हैं जो विभक्ति होते हैं उसी में मिल जाते हैं। जैसे मैं आम खाता हूं तो को छुपा हुआ है, मैं आम को खाता हूं तो वो उसमें क्या छुपा हुआ है, मिल गया है। तो मूल शब्द, मूल शब्द को प्रतिपादिक या प्रातिपादिक भी कहते हैं, प्रातिपदिक भी कहते हैं। मूल तत्व में जब संबंध तत्व जुड़ जाते हैं तो उसे पद कहते हैं। मतलब जो हमारा ओरिजिनल जो वर्ड है, जो हमने डिक्शनरी से लिया है, हमने डिक्शनरी से या शब्दकोश से कोई शब्द लिया है, जब हम उसमें संबंध तत्व जोड़ देते हैं, विभक्ति मिला देते हैं, तब वह क्या बन जाता है? पद बन जाता है। तो इस प्रकार कहा जा सकता है, मूल तत्व में जब हम संबंध तत्व जोड़ देते हैं तब वह पद बन जाता है। मतलब किसी भी शब्द में जब हम संबंध तत्व लगा देते हैं, संबंध तत्व को हम विभक्ति अथवा प्रत्यय कह सकते हैं। तो जब शब्द के साथ हम विभक्ति लगा देते हैं तब वह पद बन जाता है। यहां पर नोट करके मैंने लिखा भी हुआ है, कारक चिन्ह अर्थात विभक्तियां संबंध तत्व कहलाती हैं। जैसे का, के, की, ने। तो जो कारक चिन्ह होते हैं जिन्हें हम विभक्तियां कहलाते हैं, कहते हैं, वे क्या है? संबंध तत्व कहलाती हैं। उदाहरण देखेंगे, जल्दी समझेंगे। श्याम ने मुझे पुस्तक दी, यहां ने और मुझे, मुझको संबंध दर्शाने वाले तत्व हैं, है ना। श्याम ने हो गया, ये विभक्ति हो गई, और मुझे मतलब मुझको, तो ये मुझको ये जो संबंध दर्शा रहे हैं, ठीक है ना। किसे किताब दी? मुझको दी।
अब शब्द भाषा, अब आपको ज्यादा इसमें संक्षेप में मैं बता देता हूं, किसी भी शब्द में जब हम विभक्ति लगा देते हैं तब वह पद बन जाता है, बस इतना समझ लीजिए। शब्द भाषा की स्वतंत्र और अर्थवान इकाई है। अब हम शब्द और पद का अंतर समझेंगे। अब तो हम संक्षेप में देख लेते हैं शब्द और पद में क्या अंतर है। शब्द जब स्वतंत्र रूप से प्रयुक्त होता है और वाक्य के बाहर रहता है तब तक वह शब्द रहता है, किंतु जब शब्द वाक्य के अंग के रूप में प्रयुक्त होता है तब वह पद कहलाता है। कोई भी शब्द जब वाक्य से बाहर रहता है तब वह शब्द होता है। जब उसी शब्द का प्रयोग हम किसी वाक्य में करते हैं तब वह पद बन जाता है और पद कहलाता है। जैसे यहां पर लड़का एक शब्द है, इस शब्द का प्रयोग विभिन्न रूपों में होता है। जैसे हम डिक्शनरी से एक शब्द ले लिए लड़का, या कहीं से हम एक शब्द उठा दिया कि लड़का एक शब्द है, और लड़का का प्रयोग हमने इन तीन वाक्यों में किया है। लड़का खाना खाता है, लड़के ने खाना खाया और लड़कों को खाना दो। तो यहां पर लड़का खाना खाता है, ये हो गया पद हो गया, लड़के ने ये पद हो गया, लड़कों को ये पद हो गया, ठीक है ना। तो हम जरूरत के हिसाब से उसमें परिवर्तन कर रहे हैं, क्योंकि अभी तक लड़का बाहर था, ये लड़का अभी तक बाहर है डिक्शनरी में, लेकिन अब ये लड़का क्या है, वाक्य का हिस्सा बन गया है। यहां पर जो लड़का क्या है, ये जो लड़का है ये वाक्य का हिस्सा बन गया है। तो ये जो लड़का जो शब्द है ना, ये जो लड़का शब्द है ये वाक्य का हिस्सा बन गया है, और ये वाक्य का हिस्सा बन गया इसलिए ये क्या बन गया है, पद बन गया है। बस इतना ध्यान में रखिए। और डिक्शनरी में रहता है या कहीं बाहर रहता तो ये शब्द रहता। लड़के ने खाना खाया, अब यहां हमने लड़के ने यहां पर जरूरत के हिसाब से विभक्ति लगा दिए, तो ये क्या बन गया, पद बन गया, लड़के ने। इसी प्रकार लड़कों को खाना दो, ये क्या है, पद है। उपयुक्त वाक्य में लड़का, लड़के, लड़कों रूप अपने आप में स्वतंत्र नहीं है। लड़का शब्द के अलग अलग रूप हैं और ये रूप ही पद कहलाते हैं। तो आपने देखा है जैसे वह जाता है, है ना, राहुल जाता है और सीमा जाती है, बच्चे जाते हैं, लड़के जाते हैं, वे जा रहे हैं, तो ये सारे जाना ही हो गया, लेकिन क्या हो गया, पद बन गया। अब पद का स्वरूप कैसा होता है, पद की विशेषता क्या होती है। इस प्रकार पद के स्वरूप के विषय में हम क्या कर सकते हैं। पहली बात यह है कि पद के अंतर्गत शब्द में अर्थ तत्व एवं संबंध तत्व का योग होता है। मतलब जब हम किसी वाक्य का शब्द में प्रयोग, जब किसी हम शब्द का वाक्य में प्रयोग करते हैं तब उस वाक्य का एक निश्चित अर्थ तो होता, उस शब्द का निश्चित अर्थ भी होता है और उसके साथ विभक्ति भी जुड़ी होती है। जैसे राम ने, राम हो गया तो अर्थ तत्व हो गया और ने उसका क्या हो गया, संबंध तत्व हो गया। तो पद के अंतर्गत क्या होता है, अर्थ तत्व हो गया राम।
यहां पर हो गया राम और यहां पर हो गया ने, राम ने। तो पद के अंतर्गत शब्द में राम अर्थ तत्व हो गया और ने संबंध तत्व हो गया। इसी प्रकार जहां शब्द तत्व स्पष्ट ना हो अथवा दिखाई ना पड़े वहां पद में शून्य संबंध तत्व होता है। अब जरूरी नहीं कि हर समय आपको संबंध तत्व अथवा विभक्ति दिखाई दे। जैसे मैं आम खाता हूं, यहां पर को छुपा हुआ है, मैं आम को खाता हूं, तो को जो शब्द है छुपा हुआ है, तो यहां पर शून्य संबंध तत्व हो गया, शून्य विभक्ति हो गई। इसके बाद वाक्य में शब्द या शब्दों का नहीं, पद या पदों का प्रयोग होता है। तो वाक्य में जो हम देखते हैं, भले हम शब्द कह देते हैं लेकिन वो अलग चीज है। वाक्यों में जब हम शब्दों का प्रयोग करते हैं तब वे शब्द पद बन जाते हैं। तो वास्तव में हम वाक्यों में शब्द या शब्दों का प्रयोग नहीं करते, बल्कि पद या पदों का प्रयोग करते हैं। चौथा है, वाक्य विश्लेषण का मुख्य आधार पद होता है। किसी वाक्य का जब हम विश्लेषण करते हैं तो मुख्य आधार पद होता है कि विकारी शब्द आए हैं कि अविकारी शब्द आए हैं कि क्या आया हुआ है, संज्ञा है कि सर्वनाम है कि विशेषण है। इसके बाद प्रत्येक भाषा के पद या रूप भिन्न भिन्न होते हैं। तो अभी हमारी बात केवल हिंदी के लिए हो रही है, या आप संस्कृत या फिर अंग्रेजी अन्य भाषाओं में जाएंगे तो उनके पद अपने उनके हिसाब से होते हैं। पदों की व्याकरणिक कोटि के अंतर्गत गणना होती है। जितने भी पद हम प्रयोग में लाते हैं उनकी व्याकरणिक कोटि होती है। संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया विशेषण, इस तरह उनकी उसको व्याकरण की कैटेगरी में हम कैटेगराइज करते हैं। अब हम देखते हैं शब्द और पद का अंतर। यहां से अब आपका अंतर चालू होता है, बहुत ही महत्वपूर्ण है यहां से जो आप वास्तव में समझने के लिए इतने देर तक देख रहे हैं। तो आप पद का स्वरूप भी आप समझ लिए कि जब हम शब्दों का प्रयोग वाक्यों के अंतर्गत करते हैं तब वे पद बन जाते हैं। वाक्यों में हम पद या पदों का प्रयोग करते हैं, शब्दों का प्रयोग नहीं करते हैं। तो वाक्य में प्रयुक्त शब्द क्या कहलाता है? पद कहलाता है। एक लाइन में यदि आप समझना चाहते हैं तो वाक्य में प्रयुक्त शब्द पद कहलाता है। जैसे घर, विहान है, जाता, ये चार शब्द हैं। घर, विहान, है और जाता। ये घर पहला शब्द है, दूसरा शब्द, तीसरा शब्द, चौथा शब्द, ये चार शब्द हैं। जब ये शब्द कारक चिन्हों अर्थात विभक्तियों के सहयोग से वाक्य में प्रयुक्त होते हैं, जैसे विहान घर जाता है, तो यही ये सही शब्द, ये सभी शब्द क्या बन जाते हैं? पद बन जाते हैं। यहां पर तो अलग अलग शब्द हैं, ये यहां पर ये क्या है? शब्द हैं, और यहां पर ये क्या बन गए हैं? पद बन गए हैं, क्योंकि इनके साथ विभक्तियां लग गई हैं। जैसे विहान घर जाता है, विहान के साथ साथ कोई नहीं दिख रहा विभक्ति, मतलब विहान घर को जाता है, है ना, घर को जाता है, तो ये हो गया। एक अन्य उदाहरण द्वारा शब्द और पद के अंतर को समझ सकते हैं। एक और उदाहरण मैं बता देता हूं। पक्षी, आकाश, उड़ना, ये तीन स्वतंत्र शब्द हैं जो डिक्शनरी में मिल जाएंगे। पक्षी, आकाश और उड़ना, ये तीन शब्द हैं हमारे पास। इनके मेल से बना हुआ वाक्य यह है, पक्षी आकाश में उड़ते हैं, पक्षी आकाश में उड़ते हैं। तो ये तीनों शब्दों का प्रयोग हमने यहां पर वाक्यों में कर लिया, तो ये सारे क्या बन गए? पद बन गए। ठीक है, अब इस वाक्य में प्रयुक्त तीनों शब्दों को पद कहा जाएगा। तो यहाँ पर पक्षी, आकाश और उड़ना, ये सारे पद कहलाएँगे। अब पद के भेद, जैसे हमने यहाँ पर वाक्यों का प्रकार जहाँ पर हमने शब्दों का प्रकार देखा कि शब्द कितने प्रकार के होते हैं, इसी प्रकार अब हम देखेंगे कि पद कितने प्रकार के होते हैं। इसको एक उदाहरण से समझते हैं। इस उदाहरण को पढ़िए, घोड़ा दौड़ता है, पहला उदाहरण घोड़ा दौड़ता है, दूसरा छोटा घोड़ा दौड़ता है, तीसरा उदाहरण छोटे घोड़े पीछे पीछे दौड़ते हैं, वह दौड़ता है, वे तेज दौड़ते हैं। अब उपर्युक्त वाक्य में घोड़ा या घोड़े संज्ञा पद हैं। ये जो घोड़ा हो गया या जो घोड़े हो गए, ये क्या हो गए? संज्ञा हो गए। किसी व्यक्ति, वस्तु या स्थान के नाम को क्या कहते हैं? संज्ञा कहते हैं। इसी प्रकार छोटा और छोटे क्या हो गए? विशेषण हो गए। घोड़ा घोड़े तो जीव जंतु का नाम हो गया, जानवर का नाम हो गया तो संज्ञा हो गया। छोटा या छोटे क्या है? विशेषता बता रहा है, ये विशेषण हो गया, ये सारे पद हैं। वह या वे क्या हो गया? सर्वनाम हो गए। संज्ञा के स्थान पर जिन शब्दों का प्रयोग करते हैं उसे हम कहते हैं सर्वनाम, और संज्ञा की जो विशेषता बताने वाले शब्द हैं उसे कहते हैं विशेषण। जो भी विशेषता बताने वाले शब्द हैं। दौड़ता है, दौड़ते हैं, ये क्रियापद है, वर्ब है, दौड़ना क्रियापद है। और पीछे पीछे या तेज ये अव्यय है, अविकारी शब्द है, पीछे पीछे या फिर अव्यय। तो इस उदाहरण से हम समझ सकते हैं कि जो पद होते हैं वे पाँच प्रकार के होते हैं, जो कि पद किसके अंतर्गत आते हैं? व्याकरणिक कोटियों, ग्रामेटिकल कैटेगराइजेशन करना पड़ता है पदों का, है ना, ग्रामेटिकल रूप से हमको इसको कैटेगराइज करना पड़ता है। तो इस प्रकार पद के पाँच भेद होते हैं। पद के कितने प्रकार होते हैं? पाँच भेद होते हैं। पहला संज्ञा, संज्ञा, फिर सर्वनाम, फिर विशेषण और क्रिया। ये सारे विकारी शब्द हैं, संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण और क्रिया। और अव्यय या अविकारी शब्द क्या है? अव्यय या अविकारी शब्द वे होते हैं क्रिया विशेषण, संबंध बोधक, समुच्चय बोधक, विस्मय आदि बोधक, ठीक है ना। तो इस प्रकार पाँच प्रकार के भेद होते हैं, पद पाँच प्रकार के होते हैं, संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया और अव्यय या फिर अविकारी शब्द। और इस अव्यय या अविकारी शब्द के अंतर्गत, इसके अंतर्गत पुनः चार प्रकार हैं, क्रिया विशेषण, संबंध बोधक, समुच्चय बोधक। समुच्चय बोधक को हम योजक भी कहते हैं, और अंत में विस्मयादि बोधक। इस प्रकार आप समझ गए कि पद क्या है, पद कैसे बनते हैं, पद का स्वरूप अथवा विशेषता क्या है और पद कितने प्रकार के होते हैं। तो अभी तक मैं आपको बता चुका हूँ कि शब्द क्या है और पद क्या है। शब्द और पद जब आप भली भांति समझ गए तब हम निष्कर्ष के रूप में शब्दों और पदों का अंतर समझेंगे कि शब्द और पद का वास्तव में अंतर क्या होता है। तो ये देखिए, ये तीसरा मैं बता तीन तीन भाग में विभाजित था। आज का जो हमारा लेक्चर है तीन भाग में विभाजित था। पहला शब्द और दूसरा पद और तीसरा शब्द और पद में अंतर। तो इसको यदि आप पूरा देखे होंगे तो निश्चित रूप से पूरा कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हो गया होगा।
मेरे चैनल में क्या है, कोई शॉर्टकट नहीं रहता, मैं पूरा आपको समझाता हूं ताकि जीवन भर के लिए आप चीजों को समझ जाएं, चाहे आप पढ़ते हो या पढ़ाते हो, लेकिन ये कॉन्सेप्ट आपका दिमाग में पूरी तरह से छप जाना चाहिए जो मैं पढ़ाता हूं आपको। तो मेरे चैनल में शॉर्टकट का कोई रास्ता नहीं होता है, मैं स्पष्ट रूप से अवधारणाओं को स्पष्ट करने का प्रयास करता हूं, इसलिए मेरे चैनल के छात्र बहुत अच्छे अंक लेकर पास होते हैं परीक्षाओं में। तो निष्कर्ष रूप में कहा जा सकता है कि शब्द और पद, पद को हम रूप भी कहते हैं, ध्यान में रखिएगा, पद को हम क्या कहते हैं, रूप भी कहते हैं। निष्कर्ष रूप में कहा जा सकता है कि शब्द और पद या रूप एक नहीं है, बल्कि दोनों एक दूसरे से पृथक पृथक अस्तित्व रखते हैं। शब्द और पद दोनों अलग अलग चीजें हैं और इन दोनों में प्रमुख अंतर इस प्रकार है। आइए हम अब अंतर देख लेते हैं। शब्द मूल अथवा प्रतिपादिक होता है, जबकि पद शब्द और संबंध तत्व का योग होता है। तो वास्तव में जो शब्द होता है वो शब्दकोश में होता है, <clears throat> मतलब प्रतिपादिक मतलब मूल रूप होता है। शब्द क्या होता है, <clears throat> जैसे हम संस्कृत में धातु रूप पढ़ते थे ना, धातु रूप कारक रचना, धातु पढ़ते थे, दृश्य पश्य गम गश, तो ये शब्द होता है मूल होता है, मतलब शब्दों का प्रयोग हम वाक्यों में नहीं कर सकते। और पद, जब शब्द को हम पद बना देते हैं तो उसके साथ कोई संबंध तत्व जुड़ जाता है, कोई विभक्ति अथवा कारक चिन्ह को जोड़ना पड़ता है। <clears throat> तो संस्कृत में जो मूल शब्द हैं प्रतिपादिक हैं, क्योंकि उस मूल शब्द से बनने वाले प्रति और प्रत्येक पद में विद्यमान रहता है। प्रतिपादिक इसलिए बोलते हैं क्योंकि प्रत्येक पद में शब्द विद्यमान रहता है, मतलब बिना शब्दों के पद हम नहीं बना सकते। शब्द अपने में स्वतंत्र रहते हैं, लेकिन पद के लिए हमको दो चीजों की जरूरत पड़ती है। पद बनाने के लिए एक तो हमको शब्द चाहिए और दूसरा संबंध तत्व चाहिए, विभक्ति चाहिए अथवा प्रत्यय चाहिए। तो शब्द क्या होता है? मूल शब्द होता है। मूल शब्द प्रकृति या प्रतिपादिक में जब प्रकृति प्रत्यय जुड़ जाता है तो वह पद बन जाता है। इस, इसको आपको बहुत टेंशन लेके समझने की जरूरत नहीं है। मूल शब्द में जब हम विभक्ति लगा देते हैं, ने, को इत्यादि, या परसर्ग बोलते हैं उसको, तब क्या बन जाता है? वह पद बन जाता है। मूल शब्दों में जब हम संबंध तत्व लगा देते हैं, विभक्ति लगा देते हैं या प्रत्यय लगा देते हैं, तब जो मूल शब्द है वह पद बन जाता है। तो जैसे यहां पर मूल शब्द है, अपने आप मूल शब्द है, जैसे जाना मूल शब्द है। अब प्रकृति या प्रतिपादिक प्लस प्रत्यय, प्रत्यय या फिर विभक्ति उसमें जोड़ देते हैं, तब वह पद बन जाता है। शब्दों में विभक्ति जोड़ने पर वह पद बन जाता है। वाक्य में पद अथवा पदों का प्रयोग होता है, शब्द या शब्दों को नहीं। यह मैं कई बार बता चुका हूं। वाक्यों में हम किसका प्रयोग करते हैं? पदों का, पद या पदों का प्रयोग करते हैं, शब्द या शब्दों का नहीं। जैसे यहां पर एक और उदाहरण दे देता हूं। कृष्ण, कंस और मारना, ये तीन शब्द हैं। कृष्ण, कंस और मारना, ये तीन शब्द हैं, किंतु इनसे कोई अर्थ प्रकट नहीं होता है। ऐसा हम कहीं लिख देते हैं कृष्णा कंस मारना, तो इसका कोई अर्थ नहीं निकलता। लेकिन यदि हम लिख देते हैं कि कृष्ण ने कंस को मारा, तो इसका अर्थ स्पष्ट हो जाता है। तब जरूरत के हिसाब से हमने क्या लगा दिया यहां पर, ये ने संबंध तत्व लगा दिया और को संबंध तत्व लगा दिया। कृष्ण ने कंस को मारा, तो इसको प्रत्यय भी बोलते हैं, इसका विभक्ति भी बोलते हैं, परसर्ग भी बोलते हैं, कारक चिन्ह भी बोलते हैं। तो शब्द के साथ हमने ने लगा दिया, को लगा दिया, इन शब्दों के साथ, तब ये पद बन गए और हमारा एक वाक्य बन गया। इस उदाहरण में ने और को, ने और को क्या है, संबंध तत्व हैं, इसे विभक्ति या प्रत्यय भी कहा जाता है। इस प्रकार यह बहुत महत्वपूर्ण चीज है। इस प्रकार मूल शब्द में जब विभक्ति या प्रत्यय जुड़ता है तब वह वाक्य में प्रयुक्त होने की क्षमता रखता है। मतलब जब हम किसी शब्द में प्रत्यय अथवा विभक्ति जोड़ देते हैं और उसका प्रयोग जब हम वाक्यों में करते हैं तब वह पद बन जाता है, वह पद कहलाता है। शब्द पद का आधार होता है, जबकि पद शब्द का परिवर्तित अथवा विकसित रूप होता है, है ना। जो शब्द होता है पद का आधार होता है, बिना शब्द के पद का निर्माण नहीं हो सकता। और पद क्या होता है, शब्द का परिवर्तित अथवा विकसित रूप होता है। जैसे हम भिंडी लेकर आए मार्केट से तो हमारा शब्द हो गया। जब हम छोटे छोटे टुकड़े में काट दिए उसके तो उसका रूप परिवर्तित हो गया। अब वो छोटे छोटे टुकड़े में परिवर्तित हो गया, उसको हम सब्जी बनाने के लिए प्रयोग में ला सकते हैं, मतलब वाक्य बनाने के प्रयोग में ला सकते हैं। यदि वाक्य सब्जी यदि हमारा वाक्य है, है ना, तो पद क्या है, छोटी छोटी भिंडियां हैं, समझ गया ना, तो ये उसका विकसित रूप है। तो शब्द के बिना पद का अस्तित्व नहीं होता। पद के लिए शब्द जरूरी है। पद के लिए सबसे प्रमुख चीज है शब्द होना चाहिए। शब्द पद पर ही आश्रित होता है। शब्द से पद, जब पद का निर्माण होता है तब उसका रूप परिवर्तित हो जाता है। तो जो पद होता है पूरी तरह से शब्द पर निर्भर करता है, और जब कोई शब्द पद बन जाता है तब उसका रूप परिवर्तित हो जाता है हमारे जरूरत के हिसाब से, व्याकरण के नियमों के हिसाब से। एक शब्द से प्रायः एक ही भाव प्रकट होता है, जबकि एक मूल शब्द से अनेक पदों का निर्माण एवं भिन्न भिन्न अर्थबोध हो सकता है। जैसे जाना एक शब्द है, जाना शब्द से एक ही अर्थ ध्वनित हो रहा है, कोई कोई जाता है, जाने का जो काम है, जो क्रिया है, लेकिन वह जाता है, वे जाते हैं, वे जाती है, इस टाइप का जब हम बनाते हैं तब एक ही मूल शब्द से हम कई प्रकार के पद बना सकते हैं। जैसे इस करके एक शब्द है, इस शब्द से क्या क्या बना सकते हैं, इसने, इसको, इससे, इसके लिए, इसका, इसमें, इस पर। तो ये इस जो ये तो शब्द हो गया, इस एकमात्र शब्द है, लेकिन इससे हम कितने सारे पद बना सकते हैं। देखिए इससे हम लोग इतने सारे पद बना सकते हैं, ये एकमात्र शब्द है, इससे हम बहुत सारे पद बना सकते हैं। एवं इनका अर्थबोध भी भिन्न भिन्न होता है। एक ही शब्द से जब हम अलग अलग पद बनाते हैं तो प्रत्येक पद का अर्थ अलग अलग होता है, भिन्न भिन्न होता है। इसके बाद जो पांचवी विशेषता यह क्या है, पांचवा अंतर क्या है, शब्द पद से छोटी इकाई है, जबकि पद शब्द से बड़ी इकाई है। जो शब्द होता है वो पद से छोटी इकाई है, क्योंकि जब शब्द पद बन जाता है तो उसमें विभक्ति भी लग जाती है, तो इसीलिए पद क्या है, बड़ी इकाई है। इसके बाद शब्द, अब फाइनली मैं बता रहा हूं एकदम अंतिम में जो चीज आपको समझना है, शब्द मतलब प्रत्यय तत्व या विभक्ति से रहित, जिसमें प्रत्यय कुछ नहीं लगा है, कोई विभक्ति नहीं लगी है। जैसे राम है, राम क्या हो गया, एक शब्द हो गया, इसमें कोई प्रत्यय कोई विभक्ति नहीं है, राम एक शब्द हो गया, इसमें क्या है, इसमें विभक्ति नहीं लगी हुई है। विभक्ति चिन्ह मतलब जो कारक, कारक का जो विभक्ति चिन्ह होता है। इसी पर पद मतलब प्रत्यय तत्व मतलब विभक्ति से युक्त, तो राम ने, पद कैसे बन गया, जैसे हमको लिखना है राम ने रावण को मारा, तो हम यहां पर लिख देते हैं राम ने, तो अब ये क्या बन गया, पद बन गया, ये अब बन गया पद। तो ये जो राम है ये शब्द है, इसमें कोई विभक्ति नहीं है, और यहां हमने लिखा पद, तो ये जो नई विभक्ति यहां पर आकर जुड़ गई, तो अब यहां पर ये बन गया पद। अब छठवीं जो, छठवां जो अंतर हुआ यह है, शब्दों का महत्व वर्णों के सार्थक समूह में होता है, जबकि पदों का विशेष महत्व वाक्य संरचना में होता है। इसका कहना यह है कि शब्द कैसे बनते हैं, जब हम वर्णों अथवा अक्षरों को एक निश्चित क्रम में जमा देते हैं तब हमको शब्द प्राप्त, प्राप्त होता है। और वाक्य कैसे बनता है, वाक्य बनता है जब हम पदों को निश्चित क्रम में, किसी वाक्य में जब हम पदों को निश्चित क्रम में जमा देते हैं तब वाक्य बन जाता है। तो शब्द बनाने के लिए हमको वर्णों अथवा अक्षरों को निश्चित क्रम में जमाना होता है, और वाक्य बनाने के लिए हमको पदों को निश्चित क्रम में अरेंज करना होता है। तो इस प्रकार आशा नहीं विश्वास है कि आप लोग समझ गए होंगे। <clears throat> और इस आर्टिकल के यदि आप पढ़ना चाहते हैं तो यह मेरी वेबसाइट पर उपलब्ध रहेगी, ठीक है। <clears throat> तो कंटेंट के लिए आपको मैं एक बात बता दूं, मेरी दो वेबसाइट्स हैं, हिंदी शिखर और हिंदी अदब डॉट कॉम। वहां पर मैं मेरे सारे कंटेंट्स वहां पर अवेलेबल रहते हैं। यदि आप इस कंटेंट को पढ़ना चाहते हैं तो मेरी वेबसाइट पर जाकर देख सकते हैं। बहुत जल्दी मैं इसको अपलोड कर दूंगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। आशा करता हूं कि आप लोग इस अवधारणा को पूरी तरह से समझ गए होंगे। और यदि अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि मेरे प्रत्येक वीडियो के अपडेट्स आपको मिलते रहें। साथ ही इस वीडियो को लाइक करें और अपने मित्रों के साथ अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।